हिमाचल में बीते कुछ महीनों से बहुत सी राजनीतिक हलचल देखने को मिली है, जिससे सरकार को गिराने की पुरजोर कोशिश भी की गई। राज्यसभा चुनावों के दौरान बागी विधायकों के कड़े तेवर भी देखने को मिले, जिससे हिमाचल प्रदेश की राजनीति की गूंज केंद्र तक पहुँची। सुखविंदर सिंह सुक्खू और नेता प्रतिपक्ष jairamthakur के बीच 36 का आंकड़ा भी देखने को मिला। लोकसभा चुनाव भी खत्म हुए और उपचुनाव भी। सुखविंदर सिंह सुक्खू अपनी साख बचाने पर कामयाब हुए, मगर jairamthakur का कद बढ़ न सका। तो ऐसे में भाजपा में नेतृत्व परिवर्तन की संभावनाएँ अब जोर पकड़ सकती है। हाल ही में हुए दोनों उपचुनावों के परिणाम अपेक्षा अनुसार नहीं रहने पर मौजूदा नेतृत्व को इसका कड़ा सामना करना पड़ सकता है। केंद्रीय नेतृत्व हिमाचल प्रदेश की वर्तमान राजनीतिक परिस्थितियों पर गहन विचार कर सकता है। विधानसभा के आगामी मानसून सत्र से पहले भाजपा की प्रदेश कार्य समिति की बैठक आयोजित भी की जा रही है। इस बैठक में विभिन्न महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा भी हो सकती है, जिनमें से एक प्रमुख विषय ये हो सकता है कि नतीजों का सामना करने के लिए केंद्रीय नेतृत्व को क्या रणनीतिक उत्तर दिया जाए। कांग्रेस ने तो हार पर मंथन भी किया। हिमाचल प्रदेश में लोकसभा चुनाव में कांग्रेस की करारी हार पर शिमला में मंथन शुरू भी हो गया है। कांग्रेस हाईकमान की ओर से गठित दो सदस्यीय फैक्ट फाइंडिंग कमेटी शिमला में राजीव भवन में कांग्रेस नेताओं ने वन टू वन मुलाकात की। कांग्रेस नेता पीएल पुनिया और रजनी पाटिल ने वन टू वन मुलाकात से पहले सुबह के वक्त समन्वय समिति के साथ एक मीटिंग भी की है। अब हलचल तो भाजपा में है। हालाँकि उपचुनाव के नतीजों के बाद भाजपा का विधानसभा के अंदर तो कोई नुकसान नहीं हुआ, बल्कि भाजपा ने विधानसभा में तीन सीटों पर बढ़त ही हासिल की है। विधानसभा में भाजपा का संख्या बल 25 से अब 28 हो चुका है। जिस तरह के सियासी उठक बैठक प्रदेश भाजपा के नेता इन उपचुनावों के दौरान करते रहे हैं, नतीजे उसके अनुसार ही नहीं आए। भाजपा का प्रदेश नेतृत्व बार-बार हिमाचल प्रदेश में सुक्खू सरकार के गिर जाने का प्रचार भी करता रहा। यही नहीं, लोकसभा चुनाव के दौरान भी प्रादेशिक नेताओं की फीडबैक के चलते राष्ट्रीय नेता भी ये कहने को मजबूर हो गए कि ये सरकार ज्यादा दिन चलने वाली नहीं है। परिणाम इसके ठीक उलट ही आए हैं। इसका एक खराब संदेश भी आगे गया है।
क्रॉस वोटिंग के चलते छह विधायकों के छिटकने के बावजूद कांग्रेस की दो उपचुनावों में शानदार वापसी से पार्टी के विधायकों की संख्या फिर से 40 पर पहुँच गई है। इससे वर्तमान कांग्रेस सरकार अब किसी भी संकट से उबर चुकी है और उसकी स्थिति पहले से भी ज़्यादा मज़बूत होती हुई दिखाई दे रही है। तो दूसरी ही तरफ़ भाजपा के प्रदेश नेता इस हालात में बैकफुट पर नज़र भी आ रहे हैं। इन घटनाक्रमों ने भाजपा के संगठन में आंतरिक बदलाव की सुगबुगाहट को और भी ज़्यादा अब तेज कर दिया है। पार्टी के भीतर ऐसी नेताओं की लंबी सूची तैयार हो चुकी है जिन्होंने भीतर घात कर पार्टी को नुकसान पहुँचाया है। आगामी प्रदेश कार्य समिति की बैठक में इन मुद्दों पर निर्णय भी लिया जा सकता है। कई जिला और मंडल पदाधिकारियों को उनके खराब प्रदर्शन के लिए हटाया भी जा सकता है, जबकि प्रदेश स्तर के कई ऐसे नेताओं पर निष्क्रियता और असफलता के चलते कार्रवाई भी हो सकती है। तो ऐसे में भाजपा के भीतर उठापटक और बदलाव की संभावनाएँ अब प्रबल भी हो रही है, जिससे पार्टी के अंदरूनी माहौल में भारी उथल-पुथल की स्थिति भी बन सकती है। अब देखना ये होगा कि आगामी जो बैठक होने वाली है उसमें भाजपा के अंदर क्या कुछ देखने को मिल सकता है, उसके बारे में भी जरूर हम आपको अपडेट्स यूँ ही देते रहेंगे। तो बने रहिए Nation Speaks के साथ।